हुआ हुआ अब जो नबसक्र दोस्तों मैं केश्र के लाइब और आथ हमाएं हाइए आपना एक नया फोन लॉंच किया जिसका नाम है हाइव प्राइब दो चलिए शुरूप करते हैं इस फोन के लुक्स और डिजाइन के बारे में तो फुल मेटल बॉड़ी वाला ये फोन है यूनि बॉड डिजाइन है आप देख सकते हैं के नीचे की तरब इसके स्पीकर गिल्स है और टाइप सी यूसी पोर्ट है पीछे की तरब आपको मिल रहा है फेंगर प्रिंट सेंसर क्यामरा दिया है और टॉप पे है आपका 3.5 mm audio jack और IR blaster और अगर आप देखेंगे इसके राइट इन साइन में तो आपको पावर बटन मिल रहा है और वॉल्म यॉकर की मिल रही है और इसके रेख साइन में आपको SIM ejector tray है यानि यहां पे दो SIM डाल सकेंगे एक SIM 4G है और एक SIM 3G है को एक हाथ से यूज कर पाएंगे और आपको जादू कि फुल HD resolution लिया इस फोन में और इसके साइज में 2.5D curved है तो 2.5D curved glass यूज किया गया इस फोन में इसका display काफी अभी vibrant लग रहा है और काफी bright है मैं outdoor sunlight में इस फोन को यूज कर रहा हूं देख सकते हैं color washed out नहीं हो रह colors एक दम neat और clean आ रहे हैं distort नहीं हो रहे colors बिल्कुल भी बात करें इस फोन की performance की तो performance इस फोन की काफी अच्छी होगी और उसकी वज़ए यह है कि आपको इस फोन में Mediatek का Helios X20 processor मिल रहा है 4GB की RAM मिल रही है साथ में तो मैं आपको एक demo दिखाता हूं में फटा-फट इस फोन में अभी फिलाल lagging issue नहीं आया hang नहीं हुआ पर असल इस फोन की performance कैसी है वह मैं आपको इसके review में बताऊंगा अभी मैं बिल्कुल कुछ comment नहीं कर पाऊंगा और क्यूंकि इस फोन में आपको stock android मिल रहा है यानि company इसको बोल रहे है pure android 6.0 marshmallow आपको इसमें मिल रहा अब इस फोन camera की बात करें तो इसमें है 13 megapixel का rear camera मैं आपको एक picture capture का लिखाता हूँ काफी जल्दी picture capture हुई और मैं picture को zoom करके दिखाता हूँ आपको picture quality decent लग रही है in depth में अगर आपको इसके picture quality के बार में जानना है तो आप उसके लिए हमारा review जरूर देखिएगा अब इस इस फोन में इतने सारे features use कर पाएं आपको दिक्कत ना होए फोन सार दिन चले इसलिए इस फोन में आपको 3500 mAh की battery मिल रही है 32GB की internal storage है और आप इसको 200GB तक expand कर पाएंगे तो अगर आप बहुत ज़दा गेम जालते हैं बहुत ज़दा movie save करते हैं तो आपके लिए एक अच पर क्या पता है फोन इसके रिव्यू में काफी अच्छा साबित हो मैं इस पर comment नहीं कर पाता मैं इसको रिव्यू करूंगा और आपको पता हूँ का इस फोन के बारे में क्या फोन ये 17,999 पे में खरीदने के लिए लायक है या नहीं अगर आप इसके competition के बारे में जाना च